आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Solve the equation cos of 7x plus cos of 5x upon sin of 7x minus sin of 5x। So पहले हम दो फॉर्मूले देख, cos c plus cos d का फॉर्मूला हम देखते हैं। So cos c plus cos d को हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं 2 times of cos of c plus d by 2 into cos of c minus d by 2। और हम यहाँ पे sin c minus sin d को कैसे लिख सकते हैं? इसका फॉर्मूला हमारे पास होता है 2 times of cos of c plus d by 2 into sin of c minus d by 2। So अब हम cos 7x plus cos 5x को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं पहले। तो cos of 7x plus cos of 5x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? इसको लिख सकते हैं हम 2 times of cos of 7x plus 5x that will be equal to 12x by 2 into cos of c minus d by 2। तो कितना हो जाएगा? 7x minus 5x 2x हो जाएगा अपॉन 2। सो इसकी वैल्यू अब हम इस इक्वेशन को लिखते हैं तो हमारे पास क्या आएगा? 2 times of cos of 6x into cos of x। अब हम इसी सिमिलर वे से sin 7x minus sin of 5x को सॉल्व करते हैं। तो sin of 7x minus sin of 5x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ये हमारे पास आ जाएगी 2 times of cos c plus d by 2 that will be equal to 6x आ जाएगा into sin of c minus d by 2। तो कितना आ जाएगा? 7x minus 5x कितना होगा? 2x, 2x upon 2 x आ जाएगा। सो इन दोनों का रेशियो हमें फाइंड आउट करना है, तो कितना आ जाएगा ये? 2 times of cos of 6x into cos x, और डिनोमिनेटर में यहाँ पे आ जाएगा 2 times of cos of 6x into sin of x। So ये दोनों टर्म हमारे कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमारा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा? कोट ऑफ x। सो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। सो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास? इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास cot of x। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।